Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं देविका, स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे इस नए व्लॉग में। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं दोपहर लंच की तैयारी कर रही हूं। तो हस्बैंड जी आए थे अभी, बैंगन, आलू, टमाटर ये सब लेकर आए थे। तो देखिए अभी मैं बैंगन, आलू सब कुछ काट के ले रही हूँ, टमाटर भी, क्योंकि मैं बनाऊँगी करी, फ़िश करी बनाऊँगी। और इलिश फ़िश लाए थे हस्बैंड जी, तो उसी का मैं करी बनाऊँगी अभी। और अभी अभी हस्बैंड जी ये टमाटर और बैंगन जो है ना अभी अभी लाए हैं, तो थोड़ा लेट हो गया है आज खाना बनाते बनाते मुझे। तो देखिए यहाँ पर मैंने तेल में पहले साबुत जीरा और कलौंजी ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया है आलू, और आलू को मैं थोड़ा गोल्डन होने तक फ्राई कर लूँगी। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ऐड किया है थोड़ा सा प्याज। प्याज अगर नहीं भी डालती तो भी चल जाता, लेकिन मैंने प्याज जो है ना छिल कर ले लिया था, तो इसीलिए मैंने प्याज को ऐड कर दिया यहाँ पर। और इसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है टमाटर, और इसी के साथ मैं यहाँ पर नमक भी ऐड कर दूँगी ताकि जो टमाटर है वो अच्छे से गल जाए। और जब टमाटर अच्छे से गल जाएगा उसके बाद मैंने यहाँ पर हल्दी, चिली पाउडर और फिर जीरा पाउडर, धनिया पाउडर सब कुछ ऐड कर दिया है। और फिर यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है ताकि मसाला जो है वो जल ना जाए, इसीलिए। और इसके बाद मैं मसाले को अच्छे से पका लूँगी, अच्छे से फ्राई कर लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पर ऐड किया है अभी बैंगन, और बैंगन को ऐड करने के बाद मैं यहाँ पर चार पाँच मिनट तक ऐसे ही मतलब पका लूँगी, फ्राई कर लूँगी बैंगन के साथ मसाले को। और फिर यहाँ पर मैं अभी ऐड कर रही हूँ पानी, और फिर मैं यहाँ पर अच्छे से सब्जी को उबलने छोड़ दूँगी थोड़ा टाइम। और देखिए यहाँ पर मैंने फ़िश ले लिया है, और यह है इलिश फ़िश, और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और ज़्यादा मतलब मिलता भी नहीं, तो हस्बैंड जी को मिल गया था तो वो लेकर आ गए हैं, लेकिन हमेशा हमारे यहाँ पर ये फ़िश नहीं मिलता। तो देखिए ये फ़िश ना बैंगन आलू के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है, तो मैंने इसीलिए बैंगन और आलू के साथ इसकी सब्ज़ी बनाई है, इलिश फ़िश की सब्ज़ी। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरी सब्ज़ी जो है वो रेडी हो गई है, तो आप सब भी आ जाओ, हम सब एक साथ लंच करते हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी मैं घर में लगा रही हूँ झाड़ू और किचन से मैंने स्टार्ट कर दिया है झाड़ू लगाना और फिर ये वाला रूम भी मैं झाड़ू लगा लूँगी। इसके बाद मुझे जो बरामदा है हमारा उस उस पर भी मैं झाड़ू लगा लूँगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं दोपहर ना लंच के बाद सो गई थी और मतलब बहुत टाइम मैंने सो लिया और चार बजे मैं उठी। इतना टाइम मैंने सो लिया, नहीं तो मैं नहीं सोती, आदि नहीं है, बस इसीलिए आज मतलब थोड़ा मुझे टाइम मिल गया दोपहर सोने के लिए, नहीं तो मैं सो ही नहीं पाती दोपहर।
हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। अभी साढ़े चार बज रहा है और मैं देखिए घर में जो घर में जो भी काम था तो वो मैंने कर लिया, झाड़ू वाड़ू लगा लिया मैंने घर में। और हस्बैंड जी थे, बस अभी अभी वो भी निकल गए। और मैं ना दोपहर लंच के बाद सो गई थी और मुझे मतलब अभी अभी कुछ देर पहले ही मैं उठी हूँ सोकर। तो अभी साढ़े चार बज रहे हैं मतलब चार बजे मैं उठ गई थी और अभी साढ़े चार बज गए हैं। और बाकी मुझे जो भी काम करने थे, बाहर कपड़े थे तो वो भी मैंने लाए और फिर घर में झाड़ू लगाए और फिर बाहर जो बर्तन थे वो भी मैंने ला के रखे हुए हैं। लेकिन बाद में वो सब मुझे ठीक भी करने हैं तो वो मैं बाद में करूँगी। तो फ्रेंड्स, अभी शाम का टाइम है और देखिए अभी भी आदि नहीं आया क्योंकि आदि को एकदम से रात को ही लाएंगे बोल रहे थे हस्बैंड जी, तो डिनर के बाद ही वो आएगा बोल रहा था, तो इसीलिए थोड़ी देर के बाद मतलब रात को आठ साढ़े आठ बजे हस्बैंड जी जाएंगे तो आदि को ले आएंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये कौन है? आदि बाबू। हमारा आदि बाबू आ गया है और बहुत जल्दी आ गया है और डिनर के बाद नहीं, डिनर से पहले ही आ गया है क्योंकि हस्बैंड जी के पास टाइम नहीं था, उनका बाहर का जो भी काम था वो ख़त्म हो चुका था, तो जल्दी से ही लेकर आ गए थे। और ये देखिए चिकन भी लाए हैं, तो आदि का फेवरेट ये है लेग पीस, तो उसे खाना था क्योंकि उसे मतलब डिनर के बाद ही आना था, उसका मन नहीं था डिनर से पहले आने का, लेकिन फिर भी हस्बैंड जी लेकर आ गए। तो वो जिद कर रहा था कि उसे लेग पीस खाना है, तो ये देखिए हस्बैंड जी ने ही बनाया है आज आदि बाबू के लिए लेग पीस।
हेलो फ्रेंड्स, देखिए आदि आ गया है, वो आठ बजे ही आ गया था और अभी हम लोगों का डिनर हो गया है। तो अभी आदि यहाँ पर मोबाइल देख रहा है और हस्बैंड जी जो है ना वो सो गए हैं। तो हम दोनों यहाँ पर मोबाइल पे ना एक फिल्म देख रहे थे। तो डिनर तो हो गया है हमारा और आदि भी आ चुका है घर में, क्योंकि कल स्कूल है आदि का, तो इसीलिए वो आ, आज आ गया है।
क्योंकि संडे था आज तो इसीलिए वो चला गया था कल। तो फ्रेंड्स, आज का ये व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय बाय, गुड नाइट। सुनो।